तीखा चटपटा मिर्ची का अचार, जिसे दोस्तों मिनटों में तैयार करेंगे आप, वो भी बिना धूप के और रखेंगे सालों साल यूँ ही रहेंगे बरकरार। बहुत ही शानदार और सिंपल तरीके से मैं बताती हूँ कि मैं किस तरीके से मिर्ची का अचार स्टोर करके रखती हूँ दोस्तों। तो ये तीखी वाली मिर्ची है, देखिए ये पौधा कैसे गिर चुका है, इसके जड़ से मिट्टी हट चुका है, लेकिन ये इतने फड़े हुए हैं दोस्तों कि हम इसे खड़ा भी नहीं कर सकते, नहीं तो ये उखड़ जाएगा। तो हम इसी तरीके से इस पर मिट्टी डलवा देंगे। तो जो इसमें तोड़ने वाला मिर्ची है वो तोड़ देंगे, क्योंकि बारिश में मिर्ची ख़राब हो जाती है दोस्तों। तो देखिए एक पेड़ से हमने सारा मिर्ची नहीं तोड़ा है, फिर भी इतना निकला। ये आधा केजी के करीब होगा दोस्तों। तो आप इतना मिर्ची कैसे फरे, अगर आप जानना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो हम इसे साफ़ कर लेते हैं पत्ते वगैरह। तो अगर आप इस तरीके से फ्रेश मिर्ची का अचार बनाएंगे दोस्तों तो आज साल दो साल आप आराम से रख सकते हैं, बिल्कुल भी अचार ख़राब नहीं होगी। और बरसात में आप इसे पका के धूप भी नहीं लगा सकते हैं, तो इसलिए आप मिर्ची का अचार बना के स्टोर करके रख दें। जब मिर्ची महंगा होगा तो, या पूरी पराठे के साथ बहुत ही टेस्टी लगती है दोस्तों। तो हम इस तरीके से इसे दो पानी से पहले अच्छी तरीके से धो लेंगे और इसे पंखे के नीचे सूती कपड़ा पे दोस्तों पसार के और सुखा लेंगे अच्छी तरीके से कि इसका पानी एकदम सूख जाए। तो देखिए एकदम पानी सूख चुका है। तो हम इसे दो भागों में इस तरीके से डंठल तोड़ के काट लेते हैं। तो ये प्रोसेस याद रखिएगा दोस्तों, सूखना अच्छी तरीके से मिर्ची चाहिए। और क्या है कि हम डंठल तोड़ के नहीं धोएंगे, डंठल सहित धोएंगे, नहीं तो अंदर पानी चला जाता है। तो ये छोटे मोटे अचार के टिप्स होते हैं, ध्यान रखिएगा तो आपके भी अचार सालों साल रहेंगे। तो इस तरीके से हम सभी मिर्चियों में चीरा लगा देते हैं। आप अपने हिसाब से इसे बीच से भी काट के ले सकते हैं। तो ये तीखी वाली है तो चीरा लगा के लेंगे तो जिसको जितना खाना होगा उतना ये खाएंगे। तो अचार का मसाला तैयार करते हैं दोस्तों। तो एक बड़ा चम्मच सौंफ सौंफ लिया है हमने, दो चम्मच धनिया, खरा धनिया है, एक चम्मच मेथी दाना लिया है। हम सभी को थोड़ा सा भून लेंगे, चटकने लगे इसके बाद हम और मसाला इसमें ऐड करेंगे। तो ये थोड़े कड़क होते हैं, इसलिए इसे थोड़ा सा हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, थोड़ा ही भूनना है कि ये अच्छी तरीके से चटकने लगे। तो अब हम देखिए गैस को एकदम कम कर देंगे और इसमें डालेंगे दोस्तों दो बड़ा चम्मच ये सरसों है, ये पीली वाला सरसों है दोस्तों, आप काली भी ले सकते हैं या दोनों मिला के भी ले सकते हैं। तो हम पीले वाले का क्यों इस्तेमाल कर रहे हैं कि इसमें पीला वाला खटास होता है दोस्तों, तो इससे हमारी मिर्ची के अचार बहुत ही टेस्टी बनती है। तो ठंडा हो गया है तो हम इसे पीसेंगे। याद रखिए दरदरा पीसेंगे, एक महीन मत पीसिएगा, दरदरा पीसिएगा, बहुत ही अच्छा लुक भी आएगा और टेस्ट भी बढ़ जाता है। तो हमने सौ ग्राम के करीब, एक कप के करीब तेल गरम किया है दोस्तों। ये पैन में है इसलिए ज़्यादा लग रहा है, ये एक कप ही तेल है। तो मैं दिखाऊंगी डाल के, फिर आपको समझ में आ जाएगा। तो तेल गरम करके हम छोड़ देंगे उधर तब तक उसे ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पे मिर्ची में हम डाले हैं एक चम्मच, छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च और दो चम्मच नमक। तो यहाँ पे एक चम्मच हम मंगरेला लेंगे, कलौंजी, और ये देखिए दो बड़ा चम्मच हम विनेगर लेंगे। इससे अचार हमारे ख़राब नहीं होंगे दोस्तों और इससे खटास भी आएगा और जल्दी खाने के लिए तैयार हो जाएगा। और बिना धूप के ये अचार बनाएंगे क्योंकि हम बरसात में बना रहे हैं, तो विनेगर डालते हैं हम लोग ज़्यादा दिन रखने के लिए। ये वाइट विनेगर है दोस्तों, जो हम लोग चाइनीज़ वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। तो पहले तो विनेगर डाल के अच्छी तरीके से मिला लेंगे कि सारे मिर्ची पर खटास कोट हो जाए। फिर हमने जो मसाला बनाया है उसे डालेंगे और अच्छी तरीके से मिलाएंगे। तो आप कहिएगा तेल डाल के मिलाएंगे, नहीं दोस्तों, इस तरीके से पहले मसाला मिला लीजिए। देखिए बहुत ही अच्छी तरीके से। तो इससे वो विनेगर वाला जो पार्ट है वो एकदम इसमें चिपक गया है और बहुत ही शानदार इसका टेस्ट आता है। तो अब हमने ये तेल डाल दिया है दोस्तों। तो आप यहाँ पे तेल की क्वांटिटी थोड़ा बढ़ा भी सकते हो। देखिए तेल नहीं है बिल्कुल, लेकिन ये जब हम ओवरनाइट इसको छोड़ेंगे तो ये तेल आ जाएंगे दोस्तों। थोड़ा मिर्ची गल भी जाएगा नमक के कारण और विनेगर के कारण। तो अच्छी तरीके से मिला लेंगे और इसे दोस्तों इसी बर्तन में हम एक रात के लिए इसे छोड़ेंगे और बीच-बीच में दो तीन बार चला देंगे। ये प्रोसेस ज़रूरी है दोस्तों। बर्नी में, में रखने के बाद आप अच्छी तरीके से नहीं मिला पाते हो। तो देखिए पूरी रात हमने छोड़ दिया है। देखिए तेल हमारा परफेक्ट मेजरमेंट था दोस्तों। देखिए आधा केजी मिर्ची में हम एक कप तेल ज़रूर डालेंगे। तो आप थोड़ा बढ़ा घटा भी सकते हैं, ये आपकी मर्जी होनी चाहिए। ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार है दोस्तों। अगर और अच्छा रिजल्ट चाहते हैं तो दो दिनों बाद इसे खाइए। तो अब हम इसे सूखे साफ़ सुथरे बर्तन में रख देंगे और कांच का बर्तन का ही इस्तेमाल करेंगे इस अचार को डालने के लिए। डाल देते हैं दोस्तों। रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। लाइक कमेंट सब्सक्राइब कीजिएगा दोस्तों, और दोस्तों और फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मिलते हैं इससे भी अच्छी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.